इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और संक्रमन के आगे प्रसार को रोकने के लिए लड़ता है। यह दस्त को भी रोकता है जो इस दवा के साइड इफेक्ट के रूप में हो सकता है। सेफलेब DT-100 टैबलेट एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है। इसे नुस्खे के अनुसार लेने की सलाह दी जाती है। इसे भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। लेकिन बहतर प्रभावकारिता सुनिश्चित करने के लिए इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए। अनुशन सित्खुराक से अधिक का सेवन न करें, क्यूंकि इससे आपके शरीर पर हानिकारक प्रभाव पर सकते हैं। यदि आपको एक खुराक याद आती है, तो जैसे ही आपको याद आए, इसे ले लें। बहतर महसूस होने पर भी उपचार का कोस पूरा किया जाना चाहि उपचार के अचानक बंध होने से दवा की शक्ती प्रभावित हो सकती है। इस दवा के कुछ सामाने दुश प्रभाव मतली, उल्टी, दस्थ, अपच आदी हैं। यदि कोई भी दुश प्रभाव बढ़ जाता है, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्ष करना चाहिए। यदि आप किसी भी अलजी प्रतिक्रिया यानि की चकते, खुजली, सूजन, सांस की तकलीफ, आदी का अनुभव करते हैं, तो आपको ततकाल चिकित सा सहायता लेनी चाहिए। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप किसी भी स्वास्थि स्थिती के लिए कोई दवा ले रहे हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इस से इस दवा के साथ अत्यधे को नींदापन हो सकता ये आमतोर पर आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को कम नहीं करता है लेकिन अगर आपको नींदिया चक्कर आ रहा है तो आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए। तेजी से ठीक होने के लिए आपको पर्यापत आराम करना चाहिए, स्वस्था हार भी लेना चाहिए और अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकान पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद